आज मैं आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन और जायकेदार ज़ीरा चिकन की रेसिपी शेयर करूँगी, जो सिर्फ़ तीन चीज़ों से बनकर तैयार होगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने फ्राई पैन में दो चम्मच तेल डाला है और ये दो चिकन का पीस है। इसमें डालकर हाई फ्लेम पे पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे। देखिए इस तरीके का कर लेंगे। अब ये तैयार है, इसको निकाल लेंगे। अब मैंने ये तीन प्याज लिया था, जिसे काट कर मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। इसी में ये दो हरी मिर्च है, ये डाल देंगे। और ये चार मैंने छोटी हरी मिर्च ली है, इसको भी इसी में डालकर पीस लेंगे। फ्राई पैन में मैंने एक कप तेल लिया है, जिसमें ये पिसा हुआ प्याज और ये लहसुन का पेस्ट है एक चम्मच, इसको डालकर हाई फ्लेम पे 10 मिनट तक इसको भूनेंगे। जितना भूनेंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा। देखिए अभी भी ये तैयार नहीं है, ये परफेक्ट तैयार हो गया है, तेल ऊपर आ गया है। अब इसमें एक कप मैं दूध डालूँगी। दूध डालकर इसको ग्रेवी के लिए तैयार करना है। कम लग रहा है इसलिए आधा कप मैंने और दूध डाल दिया। अब इसमें नमक डाल देंगे। आइए रोस्टेड ज़ीरा पाउडर है, जो मैंने ज़ीरा को भून लिया था और हाथ से पीस लिया। अब इसमें ये दोनों पीस डालकर फ्राई किया हुआ, इसको 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढककर इसको पकाएंगे। देखिए सिर्फ इसमें तीन चीज़ें शामिल है, प्याज, हरी मिर्च और ये ज़ीरा पाउडर। 20 मिनट हो चुका है। अब ये परफेक्ट बिल्कुल गल भी गया है, कितना शानदार दिख रहा है। अब मैं इसमें सूखा हुआ धनिया डाल दूँगी। धनिए का पत्ता को मैंने सुखा लिया था, इस वक्त मेरे पास फ्रेश नहीं था, आप लोग फ्रेश डाल सकते हैं। अगर इसकी सूखा हुआ धनिया की वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं।